जाना माना वैज्ञानिक, उसने कहा चलो कुरान शरीफ की बड़ी नाम सुना है, बड़ी बातें सुनी है, कुरान पर ही देख लेते हैं। तमाम पुराण, तमाम दुनियावी किताबों में देख लिया वैज्ञानिकों ने, विज्ञानों में देख लिया, लेकिन कैंसर का इलाज नहीं मिला इन्हें। कुरान पर गौर किया, उसकी आयतों पर गौर किया, मुझे पता नहीं कौन सी आयत में कब कहाँ कौन से रुख में मिला, इतना इल्म तो नहीं है मुझे, फिर भी मैं बताना चाहूँगा कि कुरान शरीफ में ही इसकी, हमारी कुरान में, हमारे खुदा की नाजिल की हुई उस पाक मुक़द्दस किताब में, पावर बुक, दुनिया की सबसे ऐसी पहली बुक है जो दुनिया में सबसे बेहतरीन बुक है, कुरान मजीद। ऐसी किताब न कोई बना पाया, न बनाएगा, न बना सकता है। इसका एक नुक्ता भी कोई नहीं बना सकता, एक ज़र्रा भी कोई नहीं बना सकता। तो सर्च मारा उसने तो पता चला भाई इस्लाम में नहीं फ़र्ज़ है रमज़ान का महीना। तो रमज़ान के महीने पे गौर किया, रिसर्च किया, पता चला तीस दिन रोज़ा रखना है। तो भूखे रहने पर तीस दिन अगर भूखा इंसान रहा तो उसके अंदर जितने भी बीमारियां हैं, जितने भी बैक्टीरिया हैं, कैंसर, कैंसर, टीबी भी, जितने भी बीमारियां, मैं तो साइंटिस्ट हूँ नहीं भाई, डॉक्टर, लेकिन न जाने कितनी बैक्टीरिया, बीमारियां, वायरस सब रमज़ान के महीने में अगर रोज़ा रखा जाए तो ख़त्म हो जाएगा। यानी एक महीना अगर रोज़ा रखा जाए, यानी भूखा रहा जाए दिन भर, तो ऐसी बीमारियां समाप्त हो जाती हैं, ख़त्म हो जाए, जड़ ही ख़त्म हो जाती है इनकी। वैज्ञानिक को जब ये पता चला तो उसने दुनिया को बता दिया, एक महीने में अगर आपको कैंसर से बचना है तो एक महीने भूखे रहो। बताओ, इन्हें अब मिला, मेरे रब ने न जाने कब दे दिया इस्लाम को, मुसलमानों को ये नेमतें, फिर भी आप इससे भागते हैं, मुकरते रहते हैं। ऐसा ना करें, रोज़ा रहें, ज़रूरी है फिटनेस के लिए, शरीर के लिए, सेहतमंदी के लिए। इबादत करें रमज़ान के महीने में। साल भर नहीं कर पाते तो रमज़ान के ही महीने में। अब कुछ नौजवान हैं, अगर रमज़ान के महीने में कोई बंदा है साल भर नहीं नमाज़ पढ़ता, रमज़ान के महीने में अगर वो लगातार जाने लगे ना तो उसका मजाक बनाते। मजाक ना बनाया करो आप। रब ने उसे एक महीने की तो मोहलत दी, एक महीने की इबादत करने की उसके जहन में ताकत तो दी, तुम्हारे अंदर तो वो भी नहीं है, बस हंसते रहते हो। हंसना ज़रूरी नहीं है, बहुत गलत है, हंसना नहीं है। तो रमज़ान महीने की इज़्ज़त आप करें, इस पर गौर करें, बहुत ज़रूरी चीज़ है। ऐसी ऐसी चीज़ें और मज़हबों में नहीं पाएंगे आप।
ये बातें, ये नेमतें और मज़हबों में नहीं, इस पर हम मुसलमानों के लिए ये ताकत है कि हम इस्लाम के चाहने वाले मुसलमान हैं। खुदा ने हम पे ऐसी चीज़ें नाजिल की जो हमारी ज़रूरत के लिए है। माशाअल्लाह। फिर भी हम भागते रहते हैं, बिखरते रहते हैं इधर के उधर। नहीं, आप ज़रूर से ज़रूर गौर करें। अभी एक नौजवान भाई था तो उसने कहा मुझसे आके, स्कूल का था, उसने कहा आबिद इधर आ जा। मैंने कहा क्या हुआ? बोला बोल, राम का नारा लगा, हमारे नाम राम का जय जयकार कर। मैंने कहा क्यों करूँ, कौन है, क्यों है, कैसे है? बोले बहुत पुरुषोत्तम राम, महान वीर भगवान राम। मैंने कहा अच्छा भगवान राम, कैसे राम? तो मैंने सुना था एक जल्दी में ही एक नौजवान था, हिंदू था ही, वो भी हिंदू था, सनातनी था, न्यूज़ पे आया था। तो उसने कहा मैं राम को झूठा मानता हूँ, सीधा सीधा बोल दिया। बहुत सारे लोग जमा थे, बहस हो रही थी, उसने कहा मैं राम को झूठा मानता हूँ। सब उस पर उछल पड़े, ऐसा कैसे बोल रहा। उसने कहा कैसे ना झूठा मानूं, अब बताओ। अब राम वनवास पे निकले, लक्ष्मण भी साथ, सीता भी साथ। वहां पे शूर्पणखा इनको जंगल में मिली, रावण की बहन शूर्पणखा जंगल में मिली। उसने कहा राम सुंदर लगे, अच्छे थे, जवान थे, राजा थे। कहा मुझसे आपको शादी करनी पड़ेगी, यानी कि आप मुझसे शादी करें या विवाह करें, जो कुछ भी होता है। बोले नहीं ऐसा नहीं हो सकता। बोले क्यों नहीं हो सकता? बोले मैं शादीशुदा हूँ। क्या बोले? मैं शादीशुदा हूँ। बोले लक्ष्मण के पास चली जाओ, मेरा भाई है उधर बैठा, उससे पूछ लो वो करेगा कि नहीं करेगा। शूर्पणखा चली लक्ष्मण के पास, आप मुझसे शादी करेंगे? लक्ष्मण गुस्से में आया, जलाल में आया, उसने उस कटार निकाली, तलवार निकाली, नाक कान दोनों काट लिया और किया जा घर जा, निकल ले कुड़िए, घूमती हुई चले जा, टहलती हुई। अब शूर्पणखा निकली।